हेलो फ्रेंड्स, निवेश मंत्र के इस चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, लगातार 7 दिनों से मार्केट में हैवी सेलिंग देखने को मिल रही है और इस सेलिंग में सबसे ज़्यादा पिटने वाले जो सेक्टर हैं वो मिड कैप और स्मॉल कैप सेक्टर हैं। आप देख सकते हैं कि लगातार 7 सेशन में 6 बार लगातार पीटे हैं, जिसमें से 6.3 और स्मॉल कैप लगभग 7.8% की गिरावट दर्ज की है। आज मार्केट नेगेटिव ओपन होता है और नेगेटिव ही बंद होता है, थोड़ा सा भी चांस अपसाइड में नहीं मिला। यहाँ पे हेवी सेलिंग देखने को मिली। इससे तीन चार ऐसे रीजंस हैं जिसकी वजह से मार्केट का सेंटीमेंट नेगेटिव हुआ। पहला, इंटरेस्ट रेट। लोगों को लगता है कि Fed, US Fed, American Fed अपने आगे भी रेट हाइक कर सकता है, जबकि यूएस जीडीपी का डेटा काफ़ी इम्प्रूव्ड आया हुआ है। 2.9% का अनुमान था, 3.2% जीडीपी ग्रो किया है, फिर भी यूएस फेड अपने रेट को हाइक कर देगा, इसकी चिंता बाजार को बनी हुई है। दूसरा है कि मार्केट को लगता है कि यूएस में रिसेशन आ गया है। रिसेशन दोस्तों वैसे कहते हैं जब लगातार 2 क्वार्टर नेगेटिव में डेटा आने लगे जीडीपी का, तो उसको रिसेशन कहते हैं। वहाँ के इकोनॉमिस्ट का ऐसा अनुमान है कि यूएस 2023 में रिसेशन को फेस कर सकता है। कोविड के बढ़ते हुए केस इसका भी एक कारण है, क्योंकि कोविड भी इसका एक मुख्य कारण है। चाइना में देखा गया कि काफ़ी बुरी तरह से कोविड से लोगों की डेथ हो रही है, इसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा मार्केट और नेगेटिव हो गया, गिरावट दर्ज की। इंटरनेशनल मार्केट और डोमेस्टिक मार्केट, हमारे इंडियन मार्केट, सभी मिड कैप हो, स्मॉल कैप हो, लार्ज कैप हो या पीएसयू हो, सभी सेक्टर्स में काफ़ी ज़्यादा गिरावट देखने को मिली। यदि मैं मिड कैप की बात करूं तो आप देखिए Nifty mid cap 100 ने लगभग 3.76 का और गिरावट दर्ज की। इसी प्रकार से स्मॉल कैप लगभग 4.6%, लगभग 5% की गिरावट स्मॉल कैप की इंडाइसेस में और मिड कैप में 3% के ऊपर की गिरावट हुई है। यदि मैं इनकी चार्ट की बात करूं, टेक्निकली एनालिसिस करें तो आप देख सकते हैं कि निफ्टी 100 ने अपने ट्रेंड लाइन को ब्रेक करके, अपने ट्रेंड लाइन को ब्रेक करने के बाद Nifty mid cap ने क्लोजिंग दी है और इसका अगला सपोर्ट यहाँ पे 29,300 से लेकर 29,500 के बीच में है। यदि यहाँ भी ये नहीं रुकता है तो नेक्स्ट सपोर्ट, फाइनल सपोर्ट हम बोल सकते हैं 27,500 से लेके 28,000 के बीच में है। इनके बीच में मिड कैप यदि संभला तो ठीक है, नहीं तो ये अपने लो की तरफ आ सकता है। लेकिन मार्केट उतना भी नेगेटिव नहीं है। यहाँ पे मार्केट इसलिए गिरा क्योंकि मार्केट में अनसर्टेनिटी थी, मार्केट को लग रहा था यूक्रेन और रशिया का वार काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट करेगा और वहाँ से जब ये न्यूज डाइजेस्ट हुई मार्केट को, फिर मार्केट ने बहुत बड़ा मूव दिया। ये जो सपोर्ट है 29,200 का, वहाँ पे मार्केट आएगा, सस्टेन करेगा, फिर अप मूव देगा यदि मार्केट का सेंटीमेंट पॉजिटिव हुआ तो। यदि यहाँ भी मार्केट नहीं रुकता है तो नेक्स्ट सपोर्ट जो है ये 27,500 तक ये मिड कैप 100 आपको देखने को मिल सकता है। मिड कैप 100 की जो 5 बेहतरीन हम बात करेंगे कंपनियों पे अपॉर्चुनिटी मिल सकता है आपको, वहाँ पे जरूर निवेश करना चाहिए। ये कंपनियां हैं, पहली कंपनी है Astral pipe को देखें तो ये मार्केट लीडर है पाइप सेक्टर का। इसका हाई 2695, लो 1582 है। इसकी पी की बात करें तो 90 है। अभी भी ये अपने सेक्टर पी से काफ़ी महंगा है, लेकिन जब इसकी प्राइस करेक्ट होगी, जिस प्राइस पे मैं अभी बोल रहा हूँ वहाँ खरीदने के लिए, तो काफ़ी इम्प्रूव्ड पी आपको मिलेगा। एस्ट्रल ने अपने हाई पी 132 रुपये तक ये अपनी वहाँ से करेक्ट होकर अभी आपको 90 पे मिल रहा है। एक समय था जब ये 64 के पी पे ट्रेड कर रहा था। इसकी ROC की बात करें, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड 29.6% है। आप जितना भी कंपनी कैपिटल एम्प्लॉयड करती है अपने बिजनेस में, उसका 29% अप्रोक्सीमेट 30% ये आमदनी कमाती है। यदि एक आम निवेशक रिटर्न ऑन इक्विटी, यदि कोई आम निवेशक इस पर निवेश करता है तो उसको 22.5% की प्रॉफिट रिटर्न मिलता है। प्रमोटर की बात करें तो प्रमोटर ने अपने हिस्सेदारी को बढ़ाया है। FI की हिस्सेदारी भी काफ़ी अच्छी खासी है। DI की हिस्सेदारी भी लगभग 14.37 है। इसने क्वार्टर ऑन क्वार्टर पे इंक्रीज किया है। यदि इसकी नेट प्रॉफिट की बात करें तो ये थोड़ा रिड्यूज हुआ है। पहले 490 करोड़ था, वहाँ से इस क्वार्टर में 443 करोड़ पे आया है। यदि इसकी रिजर्व की बात करें तो रिजर्व कंपनी के पास काफ़ी ज़्यादा हो रहा है। बोरोइंग इसकी घट रही है। इसकी है CAGR की बात करें, कैपिटल एनुअल ग्रोथ रेट, तो ये 10 साल में 46% एनुअली इसने आपके पैसे को बना के दिया है। 46% एनुअली ये ग्रोथ कर रहा है। यदि आपका पैसा 10 साल पहले हो तो प्रत्येक साल 46% को आपको रिटर्न मिल रहा है। 5 ईयर में 30%, लेकिन एक ईयर में -12% का रिटर्न है। काफ़ी अच्छी कंपनी है, टेक्निकली वीक है, मार्केट के सेंटीमेंट के हिसाब से भी ये कमज़ोर है। आपको यदि मौका मिले तो 1830, देखिए 1894 चल रहा है, 1830 और 1800 के लेवल पे आप इसमें अपने 50% बाइंग कर सकते हैं। 10 शेयर लेने हैं तो आप इसमें 5 शेयर जरूर ले लें। सेकंड सपोर्ट आपको 1500 से 1550 के बीच में इस लेवल में आपको देखने को मिल सकता है। तो एस्ट्रल पाइप फ्यूचर अपॉर्चुनिटी काफ़ी ऐसी अपॉर्चुनिटी है, इस लेवल पे मिले तो आप ज़रूर लें, फ्यूचर के लिए लें। ये एक निवेश का शेयर है। दूसरे शेयर की बात करें तो बालकृष्ण इंडस्ट्री, इस पर एक डेडिकेटेड वीडियो भी हमने बना दिया है, इसको आप देखें तो ये एक लॉन्ग टर्म का हीरा है, इस पर ज़रूर आप नज़र रखें। और यदि 1600 से लेकर 1700 के बीच में मिले तो आपको इसको ज़रूर लेना चाहिए। यहाँ पर आप अपने 50% बाइंग कर सकते हैं, डिटेल वीडियो आपको मिल जाएगा। पॉलीप्लेक्स की बात करें तो पॉलीप्लेक्स जो है प्लास्टिक फिल्म्स, पॉलिस्टर फिल्म्स के सेक्टर में मार्केट लीडर है। ये लगभग 2850 के हाई से ये आपको 1474 पे मिल रहा है अभी, लेकिन हमें अभी इसको नहीं लेना है। हमें 1390 से लेकर 1300 के बीच में इसको फर्स्ट बाइंग करना है। सेकंड बाइंग हम इस लेवल पे करेंगे, लगभग ये 1000 के आसपास में मिले तो। तीसरा जो शेयर है ये एक प्रकार का ETF है, Junior bees. ये Nifty mid cap का जो इंडाइसेस है उसे एक्सट्रैक्ट करके ETF बनाया गया है, जिसको इसमें हर एक निवेशक को निवेश करना चाहिए क्योंकि ये लॉन्ग टर्म में काफ़ी अच्छा इसने रिटर्न दिया है। यदि अभी की बात करूं तो इसको 410 और 420 में आप इसको पहली बैंक कर सकते हैं। यदि उसके नीचे भी मिलता है 380 360 में तो गोल्डन अपॉर्चुनिटी होगी, क्योंकि इसके आप ट्रेंड को देख सकते हैं। यदि 5 साल के ट्रेंड देखेंगे Junior bees का तो ये 100 से स्टार्टिंग होके देखिए 400 450 पे अभी आपको देखने को मिल रहा है। तो इसमें आप ज़रूर निवेश कीजिए। इस वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद। चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। जो भी हमने कंटेंट, जो भी हमने रिकमेंडेशन बताया है वो एजुकेशन पर्पस के लिए है। ट्रेड लेने से पहले अपने एडवाइजर की सलाह जरूर लें। धन्यवाद।